ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पर पुनः स्वागत करता हूं। आशा करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे, महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। कि वीडियो सिंह से लेकर वृश्चिक के लिए अत्यंत विशेष महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये वीडियो है आने वाले सप्ताह यानी कि 5 से 11 अगस्त के saptahik rashifal के बारे में। kaisa rahega आने वाला सप्ताह सिंह से वृश्चिक के लिए। मेरा saptahik rashifal प्रमुखतः चंद्रमा की गति पर आधारित होता है। चंद्रमा एक ऐसे ग्रह हैं जो बहुत तेज़ भागते हैं और करीबन ढाई दिन में, सवा दो से ढाई दिन में राशि बदल लेते हैं। स्वाभाविक है कि अगर कोई ग्रह सवा दो से ढाई दिन में राशि बदलेगा, चंद्रमा की बात कर रहे हैं, तो पूरे हफ्ते में वो कई बार राशि बदलेंगे, अलग-अलग राशियों में जाएंगे, अलग-अलग भावों में जाएंगे, अलग-अलग ग्रहों के साथ दृष्टि योग संबंध बनाएंगे। तो इन सब का क्या प्रभाव आपके जीवन पर पड़ सकता है। चंद्रमा मनसो जाता है, चंद्रमा मन के कारक होते हैं और आ, उनका हमारी डे टू डे एक्टिविटीज़ पर बहुत बहुत फ़र्क पड़ता है, बहुत प्रभाव पड़ता है। इसीलिए saptahik rashifal की महत्वता बहुत बढ़ जाती है कि आप अपने आने वाले सप्ताह को थोड़ा प्लान आउट कर सकें। यदि आपको अपनी लग्न राशि ज्ञात है तो वहाँ से देखिए, नहीं पता तो आप अपनी चंद्र राशि से भी इसको अवश्य ऑब्जर्व कर सकते हैं। शुरुआत करते हैं सिंह के साथ। आपके लिए चंद्रमा आपके लग्न भाव में ही स्थापित हो जाएंगे 5 अगस्त को, यानी कि सिंह में ये होगा 5 अगस्त दिन के 3 बजे के आसपास और 8 अगस्त सुबह के 4 तक यहीं पर रहेंगे। लग्न में चंद्रमा का आना वैसे तो अच्छा ही होता है, कोई बुरा नहीं माना जाता। बारहवें घर के स्वामी हैं आपके, उनका लग्न में आना खर्चे थोड़ा सा बढ़ाता है, खर्चे दिखाता है, लेकिन यहाँ पे बुध के साथ हैं जो लाभ स्थान के स्वामी हैं और धन स्थान के स्वामी हैं, तो विदेश संबंधित कार्यों से आपको सफलता या धन की प्राप्ति हो सकती है। और यहाँ पर शुक्र के साथ भी हैं जो 10वें घर के स्वामी हैं, तीसरे घर के स्वामी हैं। विदेश की यात्रा के योग भी बनते हैं, धार्मिक स्थलों की यात्रा के योग भी बनते हैं। और जो लोग विदेश में जॉब ढूंढ रहे थे या जॉब चेंज करने के प्रयास में थे, उनको भी यहाँ पर सफलता मिल सकती है। ध्यान बस ये देने वाली बात है कि चंद्रमा पर बहुत सारे ग्रहों का प्रभाव रहेगा हफ्ते के शुरुआती भाग में। अब देखें तो गुरु आ, मंगल की दृष्टि है, शनि की दृष्टि है, शुक्र के साथ बैठे हैं, बुध के साथ बैठे हैं। जब भी चंद्रमा इतने सारे ग्रहों से प्रभावित होते हैं तो थोड़े से परेशान करने वाले हो जाते हैं, या कहिए कि सेंसिटिव हो जाते हैं। चंद्रमा मन के कारक होते हैं और मन पर जब इतना प्रभाव पड़ता है तो हम क्या होते हैं, कंफ्यूज होते हैं। तो बुध के साथ है कंफ्यूजन दिख ही रही है, शुक्र के साथ है थोड़ी उत्सुकता बढ़ती है, मंगल का प्रभाव है तो गुस्सा आता है, शनि का प्रभाव है तो नकारात्मकता आती है। ये विषदोष भी बन रहा है शनिदेव का प्रभाव।
और इसी दिन पाँच को बुध भी वक्री हो जाएंगे, तो दो वक्री ग्रहों का प्रभाव भी है। तो केयरफुल किस चीज़ को लेकर रहना है, जैसा मैंने शुरू में कहा था, खर्चों पर बहुत नियंत्रण, आ, सेहत पर बहुत ध्यान, और कोई भी बड़ा इम्पल्सिव निर्णय नहीं लेना, कुछ भी अचानक से नहीं करना, सोच समझकर, एनालाइज कर कर, बारीकियों में जाकर, प्रोज एंड कॉन समझकर तभी आगे बढ़िएगा, अन्यथा थोड़ा सा बुरा प्रभाव पड़ सकता है। अपनी इमेज को लेकर भी कॉन्शियस रहिएगा, और सबसे बड़ी बात है कि किसी के बहकावे मत आइएगा, क्योंकि ये वो समय है जब चंद्रमा बहुत इन्फ्लुएंस है, तो आप भी बहुत इन्फ्लुएंस हो जाएंगे, मतलब कि आप कुछ देखेंगे और एकदम इन्फ्लुएंस हो जाएंगे और बिना सोचे समझे कर बैठेंगे। तो इन सब पर थोड़ा सा ध्यान देना है। नवांश कुंडली बोल रही है कि सब ठीक है, लेकिन बहकावे में और दिखावे में नहीं आना। दशमांश कुंडली, कार्यक्षेत्र में अच्छा समय है और जॉब चेंज का शुभ एक समय दिख रहा है। अगर कार्यक्षेत्र में किसी से बहस आदि हो गई थी तो उसको सॉल्व करने का समय है। जहाँ तक बिजनेस की बात है, आ, पैसा तो आता हुआ दिख रहा है, लेकिन कुछ बड़ा फाइनेंशियल निर्णय मत लीजिएगा। लव लाइफ, एक क्लैरिटी और प्योरिटी की कमी दिख रही है, उस पर काम करने की आवश्यकता होगी। वैवाहिक जीवन, आ, क्योंकि इतने सारे ग्रहों में से आ, चार ग्रहों का प्रभाव आपके सप्तम पर भी होगा, तो यहाँ पर भी थोड़ी अनिश्चितता आ रही है, ध्यान दीजिएगा। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, अच्छा टाइम है, कुछ मौके हाथ से निकल गए थे वापस आ सकते हैं, और रिकवरी का टाइम ये दिख रहा है। सेहत के हिसाब से सर के रोग, हार्मोनल डिसऑर्डर, नसों के रोग, ईएनटी, इन्फेक्शंस, सर्वाष्टक आपका लाभ स्थान बली है। ये हो सकता है कि अचानक से कहीं से लाभ आ जाए, स्पेशली अगर विदेश से आपका कुछ लेना देना है या फिर आ, कुछ आपके हिडन सोर्सेस ऑफ इनकम है। चंद्रमा आठ अगस्त को आ जाएंगे आपके आ, दूसरे भाव में, यानी कि Kanya rashi में। ये होगा सुबह के चार बजे और दस अगस्त शाम के चार तक यहीं पर रहेंगे। चंद्रमा का धन भाव में आना बहुत अच्छा होता है, अति विशेष होता है। यहाँ की नकारात्मक नकारात्मकता से निकल जाएंगे इतने सारे ग्रहों का प्रभाव, लेकिन फिर भी केतु के साथ होंगे और ग्रहण दोष लगता है। अब आपके पुनः मैं कहूँगा बारहवें घर के स्वामी है, धन स्थान में, विदेश से पैसा आता रहेगा, लेकिन ग्रहण दोष का होना यानी कि गलत इन्वेस्टमेंट, गलत जगह पर पैसा लगाना नुकसान दे सकता है। और वाणी की शुद्धता और वाणी की सत्यता पर भी ध्यान दीजिएगा, बल्कि वाणी की सौम्यता पर ज़्यादा ध्यान देना है, क्योंकि सौम्यता नहीं रहेगी वाणी में और उसके कारण दुश्मन बढ़ेंगे आपके। तो इस पर थोड़ा सा ध्यान देंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। अदरवाइज ये समय हफ्ते के शुरुआती भाग से कंपैरेटिवली थोड़ा सा ठीक रहेगा, लेकिन क्योंकि केतु का प्रभाव है तो घर में भी, कुटुंब में भी थोड़ा सा आनाकानी, थोड़ा सा बहस हो सकती है। जहाँ तक नवमांश कुंडली की बात है, कुछ नया करना चाहते हैं तो उसको उसको सोचने के लिए, उसकी प्लानिंग के लिए समय बहुत अच्छा है। दशमांश कुंडली कह रही है कि कार्य क्षेत्र में भी अगर बड़े बदलाव लाना चाहते हैं तो पहले इस, अपने स्किल्स को बढ़ाना पड़ेगा और उसकी भी शुरुआत के लिए समय बहुत अच्छा है। बिजनेस, अपने खर्चों पर नियंत्रण रखिएगा, अन्यथा तो इस समय पैसा लेकर आएगा। लव लाइफ की जहाँ तक बात है, मैं कहूँगा कि एक दूसरे को साथ के साथ को एंजॉय कीजिए। ऐसा लग रहा है कि आ, इतनी सारी चीज़ों में इन्वॉल्व आपने एक दूसरे को कर लिया है कि जो जर्नी होती है प्यार की, एक लव लाइफ की, वो आप एंजॉय नहीं कर पा रहे। वैवाहिक जीवन, पैसों की बात को लेकर झगड़े हो सकते हैं, मत डिस्कस कीजिएगा। मैं नहीं कहता कभी भी कि इंपॉर्टेंट नहीं होता, लेकिन कुछ टाइम होते हैं जहाँ पर नहीं डिस्कशन होनी चाहिए, वैसा वो टाइम है। स्टूडेंट्स, आपके लिए कुछ नए संभावनाएं खुल सकती हैं। थोड़ा सा आध्यात्मिक रही आपको मदद करेगा इस टाइम पे। सेहत की जहाँ तक बात है, इन्फेक्शंस, आंखों के रोग, दांतों के रोग, गुप्त स्थान से जुड़े रोग तंग कर सकते हैं। सर्वाष्टक में पंचम भाव अत्यंत बली है, चंद्रमा धन स्थान में और लक्ष्मी स्थान बली है, यानी कि पैसा कमाने के आइडियाज बहुत विशेष आएंगे। चंद्रमा 10 अगस्त को आ जाएंगे आपके तीसरे भाव में, शाम के 4 बजे ये होगा तुला में, और सप्ताह के अंत तक यहीं पर रहेंगे। चंद्रमा का तीसरे भाव में आना अच्छा माना जाता है। बारहवें घर के स्वामी है तीसरे भाव में। पुनः कहूँगा यात्रा के योग इस पूरे ही हफ्ते ऑलमोस्ट आपके बने रहेंगे। यहाँ पे केमद्रुम योग बन गया है क्योंकि कोई भी ग्रह इधर उधर या साथ में चंद्रमा के नहीं है, राहु केतु को उसमें कंसिडर हम नहीं करते हैं। तो यहाँ पर आपको आपके अटके हुए काम आगे बढ़ सकते हैं, थोड़ा सा आपको प्रैक्टिकल होना पड़ेगा। लेकिन नेगेटिव क्या हो सकता है? पहला अति उत्साह, दूसरा कम्युनिकेशन गैप, और तीसरा आपके अपने दोस्तों से और रिश्तेदारों से झगड़े हो सकते हैं। तो थोड़ा सा अपनी वाणी पर नियंत्रण रखेंगे तो अच्छा है। गुरु से भी छठे में है तो शकट योग बन रहा है। ये एक चीज़ साफ बताता है कि थोड़े से कार्य आपके अटक सकते हैं। अन्यथा हफ्ते के जो शुरुआती दो भाग हैं उससे थोड़ा बहुत बेटर होगा, लेकिन केमद्रुम योग के कारण ना संवेदनशीलता बढ़ जाएगी। आपको बस ध्यान ये देना है कि उत्साह का जो लेवल है उस पर नियंत्रण रखना है और किसी को खुश करने के लिए कुछ मत कीजिएगा। नवांश कुंडली कह रही है कि शांत रहिएगा। दशमांश कुंडली कह रही है कि कार्यक्षेत्र में अपने कलीग से थोड़ा बच के रहिएगा। बिजनेस की जहाँ तक बात है, यात्रा के योग बन रहे हैं बिजनेस से संबंधित, क्या अटका हुआ कार्य आगे बढ़ सकता है। लव लाइफ, आपकी सोच बहुत नैरो हो चुकी है, उसको थोड़ा सा बढ़ाना पड़ेगा अगर रिलेशनशिप को अच्छा करना है इस टाइम पे तो। विवाह, जहाँ तक वैवाहिक जीवन की बात है, ठीक है, कुछ नयापन लाने की कोशिश करेंगे तो और अच्छा है। स्टूडेंट्स, फोकस की कमी दिख रही है यहाँ पे नहीं, ओवरऑल, तो कुछ ऐसा ऐसा कीजिएगा जो आपके फोकस को बढ़ाए। मेडिटेशन हो गई, कई माइंड एक्सरसाइजेस होती हैं, उनका उपयोग कीजिएगा। सेहत, गले के रोग, लीवर के रोग, इंडाइजेशन, सर्वाष्टक आपका फिर से पंचम स्थान बली है। आ, हफ्ते के अंतिम भाग में थोड़ी ओवर थिंकिंग हो सकती है। उपाय के स्वरूप में आपको सूर्य देवता को जल अर्पण करते हुए ओम आ, भास्कराय नमः मंत्र का जाप करना है। हैं कन्या की तरफ, आपके लिए चंद्रमा आपके बारहवें भाव में स्थापित रहेंगे। पाँच अगस्त को ये हो जाएगा। पाँच अगस्त दिन के तीन बजे के आसपास आ जाएंगे चंद्रमा यहाँ पर, और आठ अगस्त सुबह के चार तक यहीं पर रहेंगे। चंद्रमा का बारहवें घर में आना अति विशेष तो नहीं होता। अब प्रॉब्लम क्या है कि बारहवें घर के चंद्रमा है। पहले अच्छे की बात कर लेते हैं। अच्छा यह है कि ग्यारहवें घर के स्वामी हैं, बारहवें घर में अपने स्थान से दूसरे घर में गए हैं, शुक्र के साथ हैं जो धन स्थान के स्वामी हैं। पैसा बढ़ सकता है, विदेश से पैसा आ सकता है, हिडन इनकम आपकी बढ़ सकती है, ये अच्छा है। बुध के साथ है जो लग्नेश है, कुछ कार्य अटक रहे थे, कुछ आ, कार्यों का आप अंत करना चाहते थे, वो हो सकता है। लेकिन चंद्रमा बारहवें घर में, मैंने कहा हमेशा कि सेंसिटिव रहते हैं, और यहाँ पर चंद्रमा पर कितने ग्रहों का प्रभाव है? शनि की दृष्टि है, विषदोष, मंगल की दृष्टि है, मंगल अष्टमेश है तो अपनी अनिश्चितता लेकर आएंगे। बुध के साथ बैठे हैं, शुक्र के साथ बैठे हैं, यानी कि चार ग्रहों का डायरेक्ट इंपैक्ट, और बुध वक्री है, शनि वक्री है, दो वक्री ग्रहों का प्रभाव। इसीलिए मानसिक चेतना, मानसिक रूप से ये जो हफ्ते का शुरुआती भाग आपका रहेगा ये बहुत अच्छा नहीं रहेगा। यहाँ पर थोड़ी बहुत प्रॉब्लम्स आपको देखने को मिल सकती हैं। आ, मैं कहूँगा अपने मन को व्यथित मत रखिएगा, कुछ बुरा हुआ है उसकी तरफ मत जाइएगा। खर्चों पर बहुत नियंत्रण, और यहाँ पर लग्नेश भी बैठे हैं और चंद्र भी बैठे हैं। मानसिक और शारीरिक सेहत दोनों ही अचानक से बिगड़ सकती है, और बुध वक्री भी होंगे इसी दिन। तो कन्या वालों को अपनी सेहत का बहुत ध्यान देना है, बाहर के खाने पीने से बचिएगा, गलत लोगों पर ट्रस्ट नहीं करना, और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है एकाग्रता, और अपने ध्यान को नेगेटिव लोगों से दूर रखना है, नेगेटिव चीज़ों से दूर रखना है, क्योंकि मानसिक रूप से ये हफ्ते का शुरुआती भाग टेस्टिंग होने वाला है। नवांश कुंडली की जहाँ तक बात है, साफ बता रही है कि शांत रहना है, शांत चित्त शांत मंद शांत शांत मन, ये आपको सफलता दिलाएगा। दशमांश कुंडली कार्यक्षेत्र में मैच्योरिटी के साथ चीज़ों को हैंडल करना पड़ेगा। बिजनेस में थोड़ा कंट्रोल वापस लाना पड़ेगा जो आपके हाथों से निकल गया है। लव लाइफ की जहाँ तक बात है, ठीक ठाक है, बहुत अच्छा बहुत बुरा दोनों ही नहीं कहूँगा। वैवाहिक जीवन में ये हो सकता है कि थोड़ी लड़ाई झगड़े हों, लेकिन उसके कारण ये हो सकता है कि बातचीत अगर बंद होगी तो स्टार्ट हो जाए, या फिर उस लड़ाई झगड़े के बाद कोई जो आपका प्रॉब्लम चल रही है वो सॉल्व हो जाए। स्टूडेंट्स थोड़ी अपनी अंडरस्टैंडिंग बढ़ाइए अपने सब्जेक्ट्स के बारे में। ओवर कॉन्फिडेंस थोड़ा सा दिख रहा है। सेहत के अनुसार इन्फेक्शंस, पैरों के रोग, स्लीप डिसऑर्डर्स, रक्त विकार तंग करेंगे। सर्वाष्टक में आपका दसवां भाव अत्यंत बली है, जो बता रहा है कि कार्यक्षेत्र में किसी पर भरोसा नहीं करना। 8 अगस्त सुबह के 4 आ जाएंगे चंद्रमा आपके लग्न भाव में। अब देखिए यहाँ पर ग्रहण दोष बन रहा है, लेकिन हफ्ते के शुरुआती भाग से थोड़ा बेटर रहेगा। कारण क्या है कि इतने ग्रहों का प्रभाव नहीं रहेगा। हाँ, ग्रहण दोष है, लेकिन सूर्य चंद्रमा क्या है वो आपके लाभेश भी हैं, तो लाभ आपको प्राप्त होगा, लेकिन थोड़ी सी अनिश्चितता और कंफ्यूजन ज़्यादा रहेगी क्योंकि कन्या में है बुध की राशि में। और यहाँ पर अच्छी चीज़ यह है कि गुरु की दृष्टि आ जाएगी चंद्रमा पर, तो एक सेविंग ग्रेस आ जाएगा। और भाग्य स्थान में बैठे हैं गुरु, तो बचाएंगे, भाग्य का साथ देंगे, खुद भाग्य के कारक भी हैं। तो हफ्ते का मध्य भाग कंपैरेटिवली काफ़ी अच्छा रहेगा। हफ्ते का शुरुआती भाग आपके लिए सेंसिटिव अवश्य दिखता हुआ जाता हुआ दिख रहा है, वहां पर नियंत्रण रखिएगा। हफ्ते के मध्य भाग में बस कोशिश यही करनी है कि अतीत में नहीं जाना, पास्ट में नहीं जाना। नवांश कुंडली कह रही है सब ठीक है, लेकिन कुछ लोग आपके आसपास रह के ही षड्यंत्र रच रहे हैं, उनको जानने की पहचानने की कोशिश कीजिए। दशमांश कुंडली जहाँ तक है ये बता रही है कि कार्य क्षेत्र में थोड़ा कंपेयर कीजिए, आपके आसपास के लोग कैसे आपसे आगे निकल रहे हैं या कैसे बेटर कर रहे हैं, इस पर ध्यान दीजिए। जहाँ तक बिजनेस की बात है, थोड़ा सा अकेलापन दिख रहा है, स्पेशली अगर जो पार्टनरशिप में काम करते हैं उनको ये लगेगा कि उनके पार्टनर्स उनका साथ नहीं देते। लव लाइफ में थोड़ी क्रिएटिविटी की आवश्यकता होगी। वैवाहिक जीवन कंफ्यूजन बहुत रहेगी, कोई भी ऐसी बात ऐसा टॉपिक मत टच कीजिएगा जो सेंसिटिव हो। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, सब ठीक दिख रहा है, लेकिन ऐसा प्रतीत होता है कि आपका ग्रोथ नहीं हो रहा, उस पर काम आपको यहाँ पर करना पड़ेगा। जहाँ तक सेहत की बात है, इन्फेक्शंस का डर बना रहेगा, पेट के रोग तंग करेंगे, इंटेस्टाइन की प्रॉब्लम्स तंग करेगी, डाइजेस्टिव प्रॉब्लम तंग करेगी, लिवर का प्रॉब्लम है, परेशानी होगी। सर्वाष्टक में आपका चौथा भाव अत्यंत बली है। ठीक है, घर में बस थोड़ा सा उच्चाट सा माहौल आपका रहेगा। 10 अगस्त सुबह शाम के 4 चंद्रमा आ जाएंगे धनस्थान में और सप्ताह के अंत तक यहीं पर रहेंगे। चंद्रमा का धनस्थान में आना अपने आप में ही विशेष होता है, अच्छा होता है। आपके लाभेश भी हैं तो यहाँ पे आकर बहुत उच्च कोटि का धनयोग बनाते हैं। नेगेटिव क्या है, एक तो केमद्रुम योग चालू हो गया, राहु केतु को उसमें कंसीडर नहीं करते, कभी भी चंद्रमा के इधर उधर या साथ में कोई ग्रह नहीं होता केमद्रुम योग, तो चंद्रमा की संवेदनशीलता बढ़ जाती है। चंद्रमा एक ऐसे ग्रह हैं जिनको ग्रहों के साथ की आवश्यकता पड़ती है, तो यहाँ पर ना वाणी पर नियंत्रण और धन से संबंधित कोई बहुत बड़ा निर्णय नहीं लेना, कहीं पे पैसा नहीं लगाना। शकट योग भी है क्योंकि गुरु से छठे में है तो शकट योग भी बनेगा, कुछ कार्य आपके डिले हो सकते हैं, तो फ्रस्ट्रेशन के लेवल पर थोड़ा सा कंट्रोल पाना है, पैसा कहीं पे नहीं लगाना। धन आ सकता है आपके पास, लेकिन कोई बड़ा पैसा इन्वेस्टमेंट, किसी को पैसा देना, उधार देना, इन सब से बचिएगा। अर्थ त्रिकोण में है चंद्रमा और शनि भी अर्थ त्रिकोण में है, त्रिकोण का संबंध बना रहे हैं। कार्य क्षेत्र में थोड़ी सी उदासीनता अवश्य आ सकती है, इसलिए अपने मानसिक स्थिति पर आपको थोड़ा सा नियंत्रण रखना है, अन्यथा तो ये समय आपका अच्छा ही दिख रहा है।
जहाँ तक नवमांश कुंडली की बात है, आ, पैसा आएगा, लेकिन अगर कोई प्रॉब्लम है तो उसको घर वालों के साथ शेयर कीजिएगा। दशमांश कुंडली कह रही है कार्यक्षेत्र में कॉन्शियस रहना पड़ेगा, चौकन्ने रहना पड़ेगा, गलतियां हो सकती है और कुछ लोग आपका काम खराब करने की कोशिश करेंगे। बिजनेस की जहाँ तक बात है, अगर किसी से कोई वाद विवाद चल रहा था, इवन अगर विद इन the company ही या पार्टनर से, तो उसको कॉम्प्रोमाइज़ करने का समय अच्छा है। लव लाइफ एक पूर्णता आती हुई दिख रही है, प्रयास करना पड़ेगा। वैवाहिक जीवन यहाँ पे बहुत विशेष नहीं दिख रहा। वैवाहिक जीवन एक बर्डन सा आपको लगेगा। जो वैवाहिक लोग होते हैं सबको पता होता है, कभी कभी अच्छे दिन जाते हैं, कभी कभी बुरे दिन जाते हैं, तो उनमें से एक बुरा दिन होगा जहाँ पे वैवाहिक जीवन एक बर्डन सा लगेगा। स्टूडेंट्स, आपको कुछ नए तौर तरीके अपनाने पड़ेंगे अगर आगे बढ़ना है तो। जहाँ तक सेहत की बात है, आंखों के दांतों के रोग तंग करेंगे, बाहर का खाना इन्फेक्शन दे सकता है, फूड पॉइजनिंग दे सकता है। सर्वाष्टक में आपका चौथा भाव ही अत्यंत बली है, घर में पैसा आता हुआ दिख रहा है। उपाय के स्वरूप में गणपति जी को लड्डुओं का भोग लगाकर ओम लंबोदराय नमः मंत्र का 27 बार जाप करना है। तुला यानी कि Libra की तरफ आपके लिए चंद्रमा आपके 11वें भाव में रहेंगे, यानी कि सिंह में। 5 तारीख को ही यहाँ पर आ जाएंगे दिन के 3 बजे, और 8 तारीख सुबह के 4 तक यहीं पे उनका गोचर रहेगा। चंद्रमा का लाभ स्थान में आना वैसे अच्छा है। 10वें घर के स्वामी है, लाभ स्थान में जा रहे हैं, ये भी अच्छा इंडिकेशन है। करियर हो या और कोई कर्म हो उसमें सफलता मिलेगी। ध्यान क्या देना है कि चंद्रमा पर बहुत ग्रहों का प्रभाव रहेगा। मंगल की दृष्टि रहेगी, शनि की दृष्टि रहेगी, शनि की दृष्टि विषदोष बनाएगी, शुक्र के साथ बैठे हैं, बुध के साथ बैठे हैं, तो ये सारा एक क्लियर इंडिकेशन है कि थोड़े बहुत प्रॉब्लम्स यहाँ पर आ सकती हैं। किस प्रकार की प्रॉब्लम्स आ सकती हैं? आ, सबसे पहली चीज़ तो है कि जब लाभ स्थान में चंद्रमा हो, इतने सारे ग्रह देख रहे हैं, यानी कि आ, आपकी इच्छाएं, आपकी वासनाएं बहुत बढ़ जाएंगी, यानी कि आपको बहुत कुछ जल्दबाजी में प्राप्त करने का एक इच्छा होगी और उसके चक्कर में गड़बड़ हो सकती है। और इसी दिन बुध भी वक्री होंगे और दो वक्री ग्रहों का प्रभाव है चंद्रमा पर। ये साफ इंडिकेशन है कि आप कुछ ऐसा कर सकते हैं जो आपके नेचर के विरुद्ध होगा और उसके कारण जब हम अपनी प्रकृति के विरुद्ध जाते हैं तो हमसे बड़ी-बड़ी गलतियां होती हैं। यहाँ पर यही दिख रहा है कि वासनाओं में, इच्छाओं की पूर्ति के लिए, लालच के कारण आप कुछ ऐसा कर सकते हैं जो आपको सूट नहीं करेगा या आप पर बुरा प्रभाव डाल सकता है। मंगल की दृष्टि है और मंगल अष्टम में है और धन स्थान के स्वामी है, अचानक से धन की प्राप्ति होगी। धन के लिए मैं बुरा नहीं कह रहा, लेकिन आ, लालच जब आ जाता है ना व्यक्ति के अंदर कि मुझे सब कुछ चाहिए और जल्द, और वो भी जल्दबाजी में चाहिए, वहाँ पर हम गलतियाँ करते हैं और ये हफ्ते का शुरुआती भाग वैसा ही है। नवांश कुंडली कह रही है धन आएगा, लेकिन सरलता रखनी है। दशमांश कुंडली, कार्य क्षेत्र में शॉर्टकट्स नहीं लेने, प्रॉब्लम होगी। बिजनेस की जहाँ तक बात है, ठीक है सब, ऐसा कुछ प्रॉब्लम नहीं दिख रहा, आ, लेकिन गलत जगह पर धन लगा सकते हैं और कोई बहुत लुभावना ऑफर आता है ना, उससे दूर रहिएगा। लव लाइफ ज़्यादा अथॉरिटेटिव नहीं बनना। वैवाहिक जीवन प्लानिंग के लिए अच्छा टाइम है, बैठकर बातचीत कीजिएगा। स्टूडेंट्स की जहाँ तक बात है, थोड़ा सा प्यार मोहब्बत की तरफ ध्यान ज़्यादा जाता हुआ दिख रहा है, दोस्ती की तरफ ध्यान ज़्यादा जाता हुआ दिख रहा है, इसके कारण एक नेगेटिव प्रभाव रहेगा। जहाँ तक सेहत की बात है, आ, नसों के रोग, हार्मोनल डिसऑर्डर और रक्त विकार तंग कर सकते हैं। सर्वाष्टक में आपका नवम भाव बलि है, ये एक अच्छी चीज़ है, भाग्य स्थान का बलि होना, यानी कि प्रॉब्लम्स जो आएंगी उसका निवारण मिल जाएगा। और नवम भाव है तो अगर कहीं आपको कुछ लगता है कि प्रॉब्लम है तो गाइडेंस के लिए अपने गुरुजन के पास, अपने बड़ों के पास जाइएगा। आठ अगस्त सुबह के चार चंद्रमा आ जाएंगे आपके बारहवें भाव में, यानी कि कन्या में, और दस अगस्त शाम के चार तक यहीं पर रहेंगे। चंद्रमा का बारहवें घर में जाना कोई बहुत अच्छा नहीं होता। यहाँ पर केतु के साथ भी है, ग्रहण दोष भी है। अच्छा किसके लिए होगा? जो लोग जॉब चेंज करना चाह रहे थे, ट्रांसफ़र चाह रहे थे, विदेश में जॉब ढूंढ रहे थे, उनके लिए अच्छा हो सकता है। विदेश में जॉब के लिए उतना अच्छा नहीं रहेगा, फिर भी प्रोसेस आगे बढ़ सकता है, क्योंकि केतु के साथ है तो कभी कभी केतु थोड़े से विघ्न ले आते हैं, तो प्रोसेस आगे बढ़ेगा, लेकिन विदेश के कामों में विघ्न कभी कभी केतु लाते हैं। तो आ, लेकिन जॉब चेंज आदि के लिए अच्छा टाइम है। अब क्या है, चंद्रमा मन के कारक है, ग्रहण दोष में आ गए और कन्या राशि में आ गए, तो थोड़ा सा नकारात्मकता होगी, पुरानी चीज़ें बहुत याद आएंगी और व्यक्ति थोड़ा इनसिक्योर होता है और ग्लानि की भावना से भर जाता है। तो इन सब चीज़ों पर, मानसिक चीज़ों पर आपको नियंत्रण रखना है। अच्छी चीज़ है कि गुरु की दृष्टि है और गुरु का काम तो बचाना ही होता है। वो देवगुरु बृहस्पति हो या हमारे जीवन में जो हमारे गुरु हों, उनका काम बचाना, गाइडेंस देना ही होता है, तो गुरु करेंगे वो, लेकिन थोड़ा सा मानसिक सेहत पर ध्यान देंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। नवांश कुंडली कह रही है कि आगे तो बढ़ना चाह रहे हैं लेकिन बढ़ेंगे कैसे, ये क्लैरिटी नहीं है, तो बैठकर बातचीत कीजिएगा लोगों से, क्लैरिटी लाइएगा, रिसर्च कीजिएगा। दशमांश कुंडली कह रही है कार्यक्षेत्र में आगे बढ़ने के मौके मिलेंगे। जॉब चेंज का मैंने जैसे कहा अवसर है। अब जॉब चेंज एक दिन में नहीं होती, लेकिन अगर प्रोसेस चल रहा है तो चीज़ें तेज़ गति से आगे बढ़ेंगी। बिजनेस में थोड़ी सी दिक्कत यह है कि खर्चे बढ़ेंगे और आप कोई गलत निर्णय ले सकते हैं। लव लाइफ, कम्युनिकेशन गैप दिख रहा है, झगड़े हो सकते हैं। वैवाहिक जीवन फिर भी ठीक है, थोड़े बहुत झगड़े होंगे, लेकिन ऐसा लग रहा है कि एक दूसरे को समझने की चेष्टा भी रहेगी। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, एक ही चीज़ मैं आपसे कहूँगा कि आप मौके का फ़ायदा नहीं उठा रहे, कई जगह पे ऐसा हो रहा है और उस पर आपको कार्य करना पड़ेगा। जहाँ तक सेहत की बात है, पेट के रोग तंग कर सकते हैं, इन्फेक्शंस और दांतों के रोग तंग कर सकते हैं, आंखों के रोग तंग कर सकते हैं। सर्वाष्टक में आपका तीसरा भाव अत्यंत बली है। यात्रा के योग आपके हफ्ते के मध्य भाग में अचानक से बन सकते हैं। चंद्रमा आ जाएंगे आपके लग्न में 10 तारीख को सुबह शाम के 4 बजे और सप्ताहांत तक यहीं पर रहेंगे। 10वें घर के स्वामी लग्न में आए हैं, बहुत अच्छा योग बनता है। राजयोग, जो भी केंद्र त्रिकोण के राजयोग होते हैं उसमें से उच्चतम कोटि का मेरे हिसाब से राजयोग होता है। एम्बिशियस रहता है व्यक्ति, कार्यक्षेत्र में आगे बढ़ने के मौके मिलते हैं। लेकिन केमद्रुम योग चालू हो गया क्योंकि चंद्रमा के साथ कोई भी ग्रह नहीं है, ना ही आसपास कोई ग्रह है, राहु केतु को उसमें हम नहीं मानते हैं। तो केमद्रुम योग संवेदनशीलता लाता है। बुरा टाइम नहीं है, लेकिन थोड़ा सा चंद्रमा की संवेदनशीलता के कारण आपके पूरे व्यक्तित्व पर उसका एक प्रभाव रहेगा। आ, शकट योग भी बना हुआ है क्योंकि आ, गुरु से छठे भाव में है, तो शकट योग बन जाता है गुरु से छठे भाव में होना, तो कुछ कार्यों में डिले हो सकता है और क्योंकि चंद्रमा संवेदनशील है तो उसका प्रभाव पड़ सकता है। जहाँ तक नवमांश कुंडली कह रही है कि किसी पर भरोसा नहीं करना, अपने ऊपर भरोसा करना है। दशमांश कुंडली कार्यक्षेत्र में कुछ नया करने का, नया सीखने का अवसर मिल सकता है, मिलता है तो उससे पीछे मत हटिएगा। जहाँ तक बिजनेस की बात है, अच्छा है सब कुछ, पैसा आता हुआ दिख रहा है, अथॉरिटी वापस आएगी, कॉन्फिडेंस वापस आएगा। लव लाइफ, यहाँ पे भी चीज़ें ठीक है, अगर कुछ दिक्कत चल रही थी उसको सॉल्व किया जा सकता है। वैवाहिक जीवन पर इसका सबसे बुरा प्रभाव पड़ेगा, अचानक से अच्छी खासी चलती हुई वैवाहिक जीवन में प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। लड़ाई झगड़े तो होंगे ही, अनिश्चितता रहेगी बहुत। स्टूडेंट्स ठीक ठाक समय, हफ्ते का अंतिम भाग अच्छा ही है, कॉन्फिडेंस थोड़ा वापस आएगा। सेहत की जहाँ तक बात है, आपको हार्मोनल प्रॉब्लम और प्राइवेट पार्ट से जुड़ी प्रॉब्लम तंग कर सकती है। सर्वाष्टक में पुनः तीसरा भाव बली है। हफ्ते के अंत में कुछ कार्यों को आगे बढ़ाने के लिए अच्छा समय है। उपाय के स्वरूप में लक्ष्मी चालीसा का एक बार पाठ करके, दुर्गा चालीसा का एक बार एक बार पाठ करके दोनों ही देवियों को दो घी के दिए दिए अर्पण करने हैं और आपको उनको गुलाब के फूल भी अर्पण करने हैं। चलते हैं वृश्चिक की तरफ। आपके लिए चंद्रमा आपके 10वें भाव में रहेंगे। पाँच अगस्त को दिन के 3 बजे आ जाएंगे और 8 अगस्त सुबह के 4 तक उनका गोचर यहीं पर रहेगा। चंद्रमा का 10वें भाव में आना अच्छा ही होता है। कर्म धर्माधिपति योग यहाँ पर बना रहे हैं जब आपके 10वें भाव में आएंगे। सब ठीक है, लेकिन चंद्रमा पर बहुत सारे ग्रहों का प्रभाव है। आ, मंगल की दृष्टि है, आ, शनि की दृष्टि है, बुध के साथ हैं, शुक्र के साथ हैं। चार ग्रहों का प्रभाव कंफ्यूजन क्रिएट करता है चंद्रमा पर। चंद्रमा मन के कारक है। जब हमारे मन में बहुत चीज़ें चलती हैं तो हम कंफ्यूज होते हैं, गलत निर्णय लेते हैं। लेकिन अधिकतम जब हमारे मन में क्लैरिटी रहती है हम कार्यों को अच्छा करते हैं। वैसे ही चंद्रमा के साथ भी है। बॉसेस का एक्स्ट्रा प्रेशर रहेगा, कार्यक्षेत्र में एक्स्ट्रा प्रेशर रहेगा, हैंडल कर पाएंगे, इसमें कोई मुझे दो राय नहीं दिख रही, लेकिन थोड़ा सा बच के रहिएगा। अच्छा, इसी दिन बुध भी वक्री हो रहे हैं और वक्री शनि की दृष्टि भी है। दो वक्री ग्रहों का प्रभाव, गलतियां हो सकती हैं, डिले हो सकते हैं। अच्छी चीज़ है, गजकेसरी योग भी बना हुआ है क्योंकि गुरु से केंद्र में है।
लेकिन बस ध्यान इस चीज़ का देख रखना है कि गलतियां मिनिमाइज़ कीजिए, फोकस बढ़ाइए, किसी पर भरोसा नहीं करना कार्य क्षेत्र में, और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि अपने ऊपर ट्रस्ट बनाकर रखना है, क्योंकि प्रेशर रहेगा। अब ये मैं करियर की भी बात कर रहा हूँ, पर्सनल लाइफ की भी बात कर रहा हूँ, क्योंकि कर्म भाव है, कर्म तो हम हर हर प्रकार से करते ही हैं, तो एक्टिव रहना पड़ेगा। अच्छे कार्य भी हो पाएंगे आपके कारण, आपके द्वारा, लेकिन क्योंकि चंद्रमा पर इतना प्रभाव है तो कन्फ्यूजन, मेंटल क्लैरिटी की कमी, यही चीज़ें हैं जो आपको प्रॉब्लम में डाल सकती हैं। नवांश कुंडली कह रही है कि चीज़ों को समझने का प्रयास कीजिएगा, फिर उसको पूरा कीजिएगा। दशमांश कुंडली कह रही है कि कार्यक्षेत्र में एक अच्छा एटमॉस्फेयर बनाने की कोशिश कीजिएगा। बिजनेस आपका लाभ उठाया जा रहा है, स्पेशली अगर आपका पार्टनरशिप वाला बिजनेस है, लगता है कि आपके पार्टनर्स आपका लाभ उठा रहे हैं। लव लाइफ ठीक है, ऐसा कुछ बुरा नहीं दिख रहा, बल्कि ठीक ठाक समझ आएगा, अच्छा ही समझ आएगा। वैवाहिक जीवन थोड़े से अनप्रैक्टिकल दोनों ही हो चुके हैं, इस पर कार्य करना पड़ेगा। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, सफलता पूर्ण समय दिख रहा है, ऐसा लग रहा है कि यहाँ पर सफलता की प्राप्ति हो सकती है। जहाँ तक सेहत की बात है, आपको बीपी की प्रॉब्लम, गले की प्रॉब्लम और लिवर की प्रॉब्लम तंग कर सकती है। सर्वाष्टक में आपका अष्टम बलि है, पैसा अचानक से आ सकता है। इवन जॉब जो चेंज करना चाह रहे थे उनके लिए भी समय अच्छा है, आ, लेकिन जीवन में थोड़ी अनिश्चितता रहेगी क्योंकि अष्टम भाव बलि है और चंद्रमा पर भी इतने ग्रहों का प्रभाव है। आठ अगस्त सुबह के चार चंद्रमा आ जाएंगे आपके लाभ स्थान में, यानी कि कन्या में, और दस अगस्त शाम के चार तक यहीं पर रहेंगे अप्रॉक्सीमेटली। चंद्रमा ग्यारहवें घर में है, लाभ भाग्य स्थान के स्वामी लाभ स्थान में, भाग्य का भरपूर साथ मिलेगा लाभ अर्जित करने के लिए। गुरु की दृष्टि है जो खुद धनेश है, पंचमेश है, यानी कि धन और लक्ष्मी स्थान के स्वामी, तो पैसा बढ़ेगा। बस एकमात्र चीज़ है कि केतु के साथ है तो ग्रहण दोष बन गया, तो एक उत्साह की कमी रहेगी। मतलब कि आप जितना कमा सकते हैं, जितना लाभ अर्जित कर सकते हैं, जितना आगे बढ़ सकते हैं, वो पूर्ण नहीं पा पाएंगे, यानी कि अपने पोटेंशियल तक नहीं पहुंच पाएंगे। पुरानी चीज़ें ध्यान में आएंगी और एक कॉन्टिन्यूटी की कमी आपको हफ्ते के मध्य भाग में उसका एहसास होगा। अन्यथा ये समय काफ़ी अच्छा है, कुछ ज़्यादा बुरा नहीं दिख रहा। गुरु मंगल के साथ बैठे तो मंगल की एक ऊर्जा भी रहेगी, उसका भी उपयोग कीजिएगा। चंद्रमा बुध की राशि में कंफ्यूजन में रहते हैं, तो जहाँ पे भी कंफ्यूजन हो, जहाँ पे भी क्लैरिटी हो, स्पेशली धन के मामलों में, वहाँ पे कोई बड़ा निर्णय मत लीजिएगा। जहाँ तक नवांशा की बात है, पुरानी चीज़ों से निकलने की कोशिश कीजिए। दशांशा कार्य क्षेत्र में रिसेप्टिव रहिए, बातों को सुनिए, एनालाइज कीजिए, फिर रिएक्ट कीजिए। बिजनेस के हिसाब से अच्छा है, लेकिन जल्दबाजी से बचना है। लव लाइफ, एक दूसरे के साथ समय बिताइए, उसकी आवश्यकता दिख रही है। एक्सपीरियंस शेयर कीजिए। वैवाहिक जीवन, कुछ नयापन लाना पड़ेगा, बोरियत से दिख रही है। स्टूडेंट्स, अपने सब्जेक्ट्स को, अपने स्टडी को टाइम दीजिए, डिवोटेड टाइम। ऐसा लग रहा है आप टाइम नहीं दे पा रहे या नहीं देना चाह रहे। सेहत, रक्त विकार तंग करेंगे।
इन्फेक्शंस तंग कर सकते हैं, हड्डियों के रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक में आपका धन स्थान बली है। ये बता रहा है कि धन तो आएगा क्योंकि चंद्रमा भी लाभ स्थान में है। 10 अगस्त शाम के चार चंद्रमा आ जाएंगे बारहवें घर में तुला में और सप्ताहांत तक यहीं पर रहेंगे। चंद्रमा का बारहवें घर में यानी कि ट्वेल्थ हाउस में आना बहुत अच्छा नहीं होता और यहाँ पर केमद्रुम योग भी बना रहे हैं क्योंकि, या केमद्रुम दोष बना रहे हैं क्योंकि चंद्रमा के इर्द गिर्द कोई भी ग्रह नहीं है, राहु केतु को कंसीडर नहीं करते और चंद्रमा के जब केमद्रुम दोष में होते तो संवेदनशीलता बहुत बढ़ जाती है। गुरु से भी छठे में है तो शकट योग भी बन रहा है, यानी कि कार्य डिले भी होंगे। तो हफ्ते का अंतिम भाग भी थोड़ा सा कष्टकारी जा सकता है। न, नवम के स्वामी है बारहवें घर में, विदेश संबंधित कार्यों में सफलता मिलेगी, लेकिन अनिश्चितता बहुत रहेगी, व्याकुलता बहुत रहेगी, संवेदनशीलता बहुत रहेगी। छोटी छोटी बातें आपको टेंशन में दे कर देंगी, टेंशन दे जाएंगी, स्ट्रेस दे जाएंगी। कभी कभी होता है कि हम छोटी सी बात पर जिस पर हम नॉर्मली शायद रिएक्ट ना करें या परेशान ना हो, लेकिन कभी कभी हम उस पर रिएक्ट कर देते हैं, परेशान हो जाते हैं। वो तभी होता है जब चंद्रमा थोड़े गोचर में प्रभावित होते हैं और ऐसा ही दिख रहा है। तो यहाँ पर मैं यही कहूँगा कि हर चीज़ पर रिएक्टिव मत रहिएगा, स्ट्रेस लेवल पर कंट्रोल कीजिएगा, हर चीज़ पर टेंशन नहीं लेनी। समझिएगा कि क्या जिस पे आप इतना रिएक्ट कर रहे हैं, परेशान हो रहे हैं, क्या ये इतनी बड़ी प्रॉब्लम है या नहीं है। नवांश कुंडली कंफर्म करिए कि छोटी छोटी चीज़ें जो आपसे इवन रिलेटेड भी ना हो, न्यूज़ देख लिया आपने कोई बुरी, वहीं पे आप परेशान हो गए, ये क्या हो रहा है देश में, तो ये चीज़ें परेशान ज़्यादा करेंगी। जहाँ तक दशमांश कुंडली की बात है, ठीक है, कार्य क्षेत्र में चीज़ें ठीक रहेंगी, आगे बढ़ेंगी। बिजनेस में कन्फ्यूजन दिख रही है, कोई फाइनेंशियल निर्णय नहीं लेना। लव लाइफ में ओवर एक्साइटमेंट बहुत दिख रहा है, तंग करेगा। वैवाहिक जीवन में थोड़ा सा दुख दिख रहा है, मतलब कि चीज़ें शायद वैसी नहीं जा रही जैसे आपने एंटिसिपेट किया था, या फिर ओवरऑल परिस्थितियाँ ऐसी हैं जो आपको थोड़ा सा अपने वैवाहिक जीवन के संदर्भ में दुखी रखेंगी। स्टूडेंट्स कम बोलेगा, हफ्ते का अंतिम भाग थोड़ा सा स्ट्रगल वाला है। सेहत की जहाँ तक बात है, रक्तविकार, आंखों के रोग, हार्मोनल प्रॉब्लम, प्राइवेट पार्ट्स की प्रॉब्लम तंग करेगी। सर्वाष्टक में आपका धनस्थान बली है, विदेश से धन प्राप्ति के योग बनते हैं। उपाय के स्वरूप में बजरंग बाण का एक बार पाठ करके बजरंग बली को दो सरसों के तेल के दिए अर्पण कीजिएगा। आशा करता हूँ वीडियो काम आएगा। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।